नमस्कार दूस्तों आपके एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आज के इस दमदार वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए है सूना लिका की तरफ से आने वाला डि-i-42 45 HP की केटी girie में आने वाला दमदार ट्रेक्टर सिकंदर स्रीज में आने वाला ट्रेक्टर जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो अच्छी लगए तो से लाइक जरूर कर दीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं सोना लिका का डी सबसे बैदे ट्रैक्टर की लुक की बात करते तो यहाँ पर दमदार यहाँ पर सिकंदर शिष का डीकेट लुक देखने को मिल जाता है सामने सोना लिका की ब्रैंडिंगशा की ब्रांडिंग सामने की ग्रिफ, बड़िया टाच at arch की बित शैर्ट मको यहाँ बड़िया ध टाइप की पावर स्ट्रिंग देखने को मिल जाती है जो कि सांदर परफॉमिस के लिए जानी जाती है साइड में डी आई ब्यारीस के साथ सुना लिका इंटरनेशनल HDM, Heavy Duty of Mileage की ब्राइणिंग भी देखने को मिल जाती है वहीं धमदा ट्रेक्टर में आगे बात करते हैं ट्रेक्टर की इंजन की इसके लिए इसका बोनट खुलते हैं की से कनेक्ट 20 से खुलने वाला हमको ट्रेक्टर का यहां पर बोनट मिल जाता है सिंगल पी सामने की ओर से खुलने वाला है इस ट्रेक्टर में को बोनट मिल जा रहा है वहीं ट्रेक्टर के एर फिल्टर की बात करते है तो सुना लिका के तरफ से आने वाले इस ट्रेक्टर में हमको cooling technology तो water cooling technology के साथ tractor मिल जाता है with coolant और overflow reserve भी इस tractor में हमको मिल जाता है वह दमदार tractor में आगे tractor के engine की बात करते है सोना लिका D.I.E. में हमको 42 में यहाँ पे 2899 CC का 3 cylinder वाला दमदार engine मिल जा रहा है जो कि 1800 engine rated RPM पे work करने वाला दमदार engine है तीन cylinder वाले engine के साथ हमको इस tractor में साथ में inline pump यहाँ पे boss का fuel inline pump मिल जा रहा है तो कि सांदर performance करने के लिए जाना जाता है साथ में हमको single diesel filter के साथ इस tractor में water separator की सुविधा भी देखनी को मिल जाती है साथ में alternator के नीचे हमको tractor में dual pump मिल जाते है जो कि tractor के hydraulic power और steering power को boost करते है साथ में जो tractor की battery है वो हमको side में सुरक्षित लगी मिल जारी है इस box में इसका यहाँ भीगने का भी खत्रा हमको नहीं होता है वह दमदा tractor में आगे बात करते है tractor के transmission की tractor के gearbox की साथ में हमको यहाँ पर एक toolbox भी दिया है company ने साथ में tractor पर चलने के लिए मजबूत foot step पर मिल जाता है hand grip भी इस tractor में मिल जाती है tractor के transmission की बात करते है तो इस tractor में हमको यहाँ पर constant means type का transmission मिल जा रहा है with side shift gear के साथ आगे दमदा tractor में बात करते है tractor की seat की तो इस tractor में हमको adjustable seat मिल जाती है जिसको हमारी आउसकता है क्यानुसार आगे पिछे adjust कर सकते है आगे चलते है tractor पर और देखते है इसके liver position तो seat के right side में हमको यहाँ पर tractor का main liver मिल जा रहा है जिसमें हमको चार forward और reverse gear के option मिल जाते है seat के side side में हमको यहाँ पर drop and position control मिल जाता है जिसके सायता से tractor पर चलने वाल equipment को adjust कर सकते है वही दूसरी तरफ इस tractor में high low की category इस tractor में मिल जाती है इस प्रकार इस tractor में कुल 8 forward और 2 reverse gear के option मिल जाते है वही नीचे के side हमको यहाँ पर PTO का liver मिल जाता है जिसमें हमको reverse PTO का option भी मिल जाता है साथ में जो tractor का clutch है तो यह tractor हमको dual clutch और single clutch और optional के साथ मिल जाता है वही टेक्टर में OIB brake तेल में डूबे ब्रेक मिल जाते है जो कि सांदर performance करने के लिए जाने जाते है वही सांदर टेक्टर के steering type की बात करते है तो हमको single acting की balance type के hydraulic power steering मिल जाती है steering के नीचे tractor की handrest मिल जाती है और वही टेक्टर का cluster भी सांदर analog type का cluster मिल जाता है जिसमें हम टेक्टर का temperature, diesel, RPM की जानकर यहाँ से ले सकते है वही टेक्टर हमके जो horn indicator sound वगर को control करने के लिए यहाँ पे switch मिल जा रहा है साथ में टेक्टर का diesel tank है तो 55 liter capacity का बड़ा diesel tank इस टेक्टर में मिल जाता है दमदा टेक्टर में आगे बात करते हैं टेक्टर के और भी feature की तो seat के नीचे हमको यहाँ पे टेक्टर का parking brake मिल जाता है साथ में transport lock की इस टेक्टर में हमको देखने को मिल जाती है वही टेक्टर की जो lighting है तो काफी खाज attractive इस टेक्टर में देखने को मिल जाती है जो कि टेक्टर को और भी खाज बनाती है दमदार ट्रेक्टर में आगे बात करते हैं ट्रेक्टर के पीछे के बाग की ट्रेक्टर के लिप्टिंग केपसिटी और हैड्रोलिक पावर की सोना लिका की तरफ से आने वाले डियाई 42 में हमको यहाँ पे 1800 केजी की दमदार लिप्टिंग केपसिटी मिल जाती है में ट्रेक्टर के जो PTO है तो हमको 540 राउंड वाला reverse PTO option के साथ इस ट्रेक्टर में PTO मिल जाता है साथ में ट्रेक्टर का हीच fully adjustable जिससे हमारे ट्रेक्टर पे चलने वाले equipment को आसानी से चला सकते है आगे ट्रेक्टर के 3-point linkage की बात करते तो इस ट्रेक्टर में हमको DRC wall और isolator wall की सुविदा मिल जाती है साथ में single distributor point मिल जाता है इसे ट्राली वगरे को हमासानी से चला सकते है वह ट्रेक्टर में हमको पीछे indicator वगरे लगाने के लिए ट्राली में एक point भी मिल जाता है साथ में seat की पीछे reflector मिल जा रहा है driver की safety के लिए और एक bottle holder भी इस ट्रेक्टर में देखने को मिल जाता है साथ में tractor के दोनों fender को जोड़ रखने के लिए एक मजबूत rod भी इसमें लगी मिल जाती है वह दमदा ट्रेक्टर में reverse speedo का option है ही साथ में हमको जिसके पीछे के टेल लेंपर काफी सांदर है ट्रेक्टो मिल जाते है और रात वगेर में काम करने के लिए बड़ी हेलोजन लाइट भी पीछे की और मिल जाती है आगे बात करते हैं दमदा ट्रेक्टर के tire size की सोना लिका के तरफ से आने वाले di 42 में भी हमको यहाँ पर 14-28 के बड़े tire मिल जाते है tire optional है 13 के भी हम tire ले सकते है साथ में tire और fender के बीच में हमको सांदर गेप यहाँ पर देखने को मिल जाता है में ट्रेक्टर के आगे के tire की बात करते है तो इस ट्रेक्टर में हमको 6-16 के यहाँ पर ट्रेक्टर के आगे के tire मिल जाते है और इस ट्रेक्टर की जो SFC है और यहाँ पर पीटे ओ पावर है company fitted plate के माद्यम से हमको दिखाते है यहाँ पर ट्रेक्टर की maximum PTO पावर हमको 30.6 किलो वाट याने 41 HP की मिल जाती है साथ में 245 के SFC ट्रेक्टर की fuel consumption मिल जाती है तो दोस्तों यह था सोना लिखा की तरफ से आने वाला दमदार DI 42 सिकंदर सीरीज में आने वाला दमदार ट्रेक्टर 45 HP की केटिगरी में आने वाला अट्रेक्टर इसके बारे में आपको जानकरी कैसी लगी कमेंट करके जरू बताईएगा और अब ही तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरू कर दीजिए